दोस्तों आज इस video में मैं आप लोगों को magnet panel का पावर का कनेक्शन के बारे में बताऊंगा, कंट्रोलिंग वायरिंग किस तरह करना है उसके बारे में बताऊंगा, और magnet panel में आपका ये जो ट्रांसफार्मर लगा हुआ रहता है, ये ट्रांसफार्मर हमारा क्यों जल जाता है, किस लिए जलता है, किस कारण से जलता है, पूरा डिटेल्स मैं आप लोगों को बताऊंगा। दोस्तों आप लोग जानते हैं मैं आप लोगों के साथ प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस शेयर करता हूं और जितना हो सके मैं आप लोगों का हेल्प करता हूं। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, तभी आपको काम करने में कुछ दिक्कत नहीं होगा।
दोस्तों ये जो हमारा ट्रांसफार्मर है ये magnet panel का है और ये जो मैं आपको बता रहा हूँ ये आपका आर वाई बी है और एक आपका ग्राउंडिंग किया हुआ रहता है। कोई भी ट्रांसफार्मर रहे देखिएगा ज़रूर रहेगा magnet panel में। और ये हमारा सेकेंडरी साइड है जो 160 वोल्ट लिखा हुआ है, 170 लिखा हुआ है, ठीक है। इसी में हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग को जिस हिसाब से वोल्टेज चाहिए उस हिसाब से हम लोग यहाँ से लेते हैं और आपका कहाँ पे देते हैं, diode का ब्रिज में देते हैं, ठीक है। तो ये वाला जो ट्रांसफार्मर है ये 37 किलोवाट का ट्रांसफार्मर है। इसमें देखिए जो आर फेज है, वाई फेज है और बी फेज है, ठीक है। और इसका टैप कितना कितना है, 380, 400, 415, 440 वोल्ट, ठीक है। तो हमारा जिस हिसाब से मान लीजिएगा 380 ज़रूरत है तो इन 380 में लगाना पड़ता है। और ये जो हमारा फेज टू फेज शॉर्ट हुआ है, शॉर्ट होने के बाद क्या हुआ है दोस्तों, ये जो कॉयल है एकदम मेल्ट होके नीचे तरफ गल गया है। लेकिन इसका मेन इंपॉर्टेंट बात क्या है, ये जो हमारा ट्रांसफार्मर जला है तो ये ऑलरेडी एल्यूमिनियम वाइंडिंग था। एक होता है एल्यूमिनियम वाइंडिंग, एक होता है आपका कॉपर का वाइंडिंग, वो भी आपको ध्यान में रखना है। और जो हमारा ये वोल्टेज रहता है आर वाई बी सप्लाई देते हैं, कितना नंबर टैब में दे रहे हैं वो भी आपको देखना पड़ेगा। क्योंकि दोस्तों जो हम लोग सेकेंडरी साइड से निकाल के diode में देते हैं ना, तो diode में भी जाने से पहले टैप को आपको देख के रखना है कि आप 160 में लगा रहे हैं या 170 में लगा रहे हैं। अगर ज़्यादा में लगा रहे हैं तो आखिर क्यों लगा रहे हैं, अगर नहीं देखिएगा तो इसी टाइप का आपका फॉल्ट आने लगेगा और जब कॉइल जलेगा एकदम बिल्कुल मेल्ट हो जाएगा, ठीक है। अभी देखिए जो हम आपको बोला हूँ कि ग्राउंडिंग करना पड़ता है, तो यही पॉइंट था ग्राउंडिंग का। कोई इलेक्ट्रीशियन आया और इस पॉइंट को खोल दिया, ठीक से समझ नहीं पाया आखिर ये किस लिए दिया हुआ है, काहे दिया है, किस लिए देना पड़ता है, वो भी जानना पड़ता है। और ये जो टैप है, टैप के बारे में इससे पहले भी मैं वीडियो बना कर आप लोगों को समझाया हूँ, ठीक है, कि आर से आपका टैप होता है, बी से होता है और वाई से होता है। तो जिस हिसाब से आपका ज़रूरत है उस हिसाब से आपको कनेक्शन करना पड़ता है। तो ये दोस्तों कोई किताब में देख के अगर आप कीजिएगा उल्टा पुल्टा, जैसे एक लीड हम क्या करेंगे 400 में लगा दिए, एक 380 में लगा दिए और एक हम 415 में लगा दिए, तो इस टाइप से बिल्कुल भी कनेक्शन नहीं करना है। और ट्रांसफार्मर में कनेक्शन करने के बाद आपको बढ़िया से चेक भी करना है कि हम जो कनेक्शन किए वो सही किए या गलत किए, ठीक है। नहीं तो आपका ये ट्रांसफार्मर जैसे फेज टू फेज होके जल गया है, वो भी कहीं भी अगर आप ड्यूटी कर रहे हैं वो देखिएगा magnet panel में जो ट्रांसफार्मर है इसी टाइप से आपका मेल्ट होके जल सकता है, ये कोई ज़रूरी नहीं कि जलेगा ही, ठीक है। और आर वाई बी सप्लाई जो है वो भी आपको ठीक से कनेक्शन करना है, क्योंकि दोस्तों ये जो फॉल्ट मान लीजिए कि मेरे को मिला या आप लोग आज मैं इस वीडियो में बता रहा हूँ, तो जब तक आप इसके ऊपर काम नहीं कीजिएगा और सेम टू सेम मिला के नहीं देखिएगा तब तक इस फॉल्ट के बारे में आपको पता नहीं चलेगा।
नमस्कार दोस्तों, practical experience technician Tapan YouTube channel में आप लोगों का स्वागत है। आज कुछ नया सीखते हैं दोस्तों। पहले हम लोगों को जानना है कि magnet panel में इनपुट सप्लाई हमारा कहाँ से आता है। ये हमारा डाउन ऑफ लाइन से आता है, जो हमारा करंट कलेक्टर है वहीं से हमारा एक केबल टैप किया हुआ रहता है, वहीं से हमारा आर वाई और बी सप्लाई आ जाता है। अब करंट कलेक्टर आपका कहाँ लगा हुआ रहता है, ड्राइवर का केबिन के पीछे लगा हुआ रहता है। ये जो डाउन सब लाइन है वहीं पे देखिएगा जो खींचता है उसी को हम लोग करंट कलेक्टर बोलते हैं। यहाँ से हमारा सप्लाई आ गया आर वाई बी, और यहाँ पे आपको मल्टीमीटर में एक बार चेक भी करना है कि आपका इनपुट सप्लाई कितना है, 440 है या 415 है। यहाँ पे आपका अप डाउन होता रहता है। मल्टीमीटर में एसी वोल्ट में सेट करना है, मल्टीमीटर का एक लीड यहाँ लगाना है, एक लीड इसमें लगाना है, मतलब आर आर वाई में चेक करना है कि हमारा कितना आ रहा है। देखिएगा 415 भी हो सकता है, 420 भी हो सकता है, 440 भी हो सकता है। यहाँ पे हमारा इनपुट सप्लाई आया, आने के बाद हमारा 160 एम्पियर का एमसीसीबी लगा हुआ है, ठीक है। जब हम एमसीसीबी को ऑन करेंगे तब हमारा सप्लाई आगे आएगा। 160 एम्पियर का क्यों लगाएंगे, जिस हिसाब से हमारा रेक्टिफायर लगा हुआ है इस हिसाब से कैलकुलेशन करके एमसीसीबी लगाना पड़ता है। सप्लाई आया, आने के बाद हमारा एसी फ्यूज में आ गया। ये जो हमारा एसी फ्यूज है ये हमारा एचआरसी भी हो सकता है, बैकलाइट भी हो सकता है। अभी जो नया panel आ रहा है उसमें आपका एचआरसी फ्यूज लगा हुआ है 63 एम्पियर का। जितना सारा पुराना panel है सब में आपका 32 एम्पियर का आपका लगा हुआ रहता था बैकलाइट वाला फ्यूज, ठीक है, जो काला काला कलर का होता था। इसके बाद हमारा सप्लाई आ गया एसी वाला कॉन्टेक्टर में। यहीं से दोस्तों मैं कनेक्शन चेंज कर दिया हूँ। यहीं से अगर आपका कनेक्शन चेंज हो जाएगा तो आपका ट्रांसफार्मर जलेगा भी नहीं, रेक्टिफायर ख़राब होगा भी नहीं, ना आपका magnet ख़राब होगा, ठीक है।
क्योंकि दोस्तों ये जो हम एसी सप्लाई को काट कर दिए हैं, ये जो एसी वाला हमारा कॉन्टैक्टर है ये ऑन होगा तभी हमारा ट्रांसफार्मर में सप्लाई आएगा। जब तक ये ऑन नहीं होगा ट्रांसफार्मर में आपका सप्लाई नहीं आएगा। अगर ट्रांसफार्मर में जब सप्लाई नहीं आएगा तो हमारा रेक्टिफायर magnet पे भी नहीं पहुंचेगा, ठीक है। अभी आपको जानना है कि ये वाला हम कनेक्शन किस लिए किए हैं। ये कनेक्शन अगर आप कर दीजिएगा, ठीक है, तो आपका ट्रांसफार्मर किसी भी हाल में आपका जलेगा नहीं, बच जाएगा। बहुत सा क्या हो रहा है दोस्तों, अभी जो नया नया जितना दिन पार हो रहा है, पहले ये सब ट्रांसफार्मर हमारा कॉपर वाइंडिंग आता था, अभी के डेट में एल्यूमिनियम वाइंडिंग आ रहा है। और एल्यूमिनियम वाइंडिंग की वजह से ट्रांसफार्मर हमारा ज़्यादा गर्म हो रहा है और गर्म के चलते इसके अंदर में क्या होता है, जो स्टिप लगा हुआ रहता है एल्यूमिनियम वाला, वो गर्म होकर धीरे धीरे गलने लगता है। कि अगर मान लीजिएगा एकदम कंटिन्यू लोड दे के ही आप ऑन करके रख दीजिएगा तो देखिएगा ज़्यादातर चांस होता है कि हमारा ट्रांसफार्मर जल जाएगा, ठीक है। और कॉपर वाला रहता तब तो कोई टेंशन नहीं था, वो जलता नहीं था, ठीक है। अभी हमारा काम किस तरह करेगा, यहाँ से हमारा एसी सप्लाई आ गया, आने के बाद हमारा ट्रांसफार्मर में आ गया, ठीक है। अब ट्रांसफार्मर में किस में कनेक्शन हुआ, ये हमारा आर है, ये वाई है, ये बी है, ठीक है। जब हमारा एसी वाला कॉन्टेक्टर ऑन होगा तभी इसमें सप्लाई आएगा। किस में आएगा, अगर जो हमारा ट्रांसफार्मर में टैप है, कौन सा टैप है, प्राइमरी साइड में जो हमारा टैप है, इसमें अगर हम कनेक्शन दिए 380 में तो आर, वाई और बी तीनों का हमको 380 में ही देना है। इसके ऊपर मैं वीडियो बनाया हूँ, अगर आप लोग देखे नहीं है तो ज़रूर देख लीजिएगा। ट्रांसफार्मर वाला जो कॉन्सेप्ट है वो आपको क्लीन समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे हम सप्लाई आउट हो गया, आउट हो गया किस में आया, सेकेंडरी साइड में आया। और ये जो हमारा ट्रांसफार्मर है 250 एम्पियर रेक्टिफायर यूनिट के लिए 45 किलोवाट का ट्रांसफार्मर लगता है। अगर 71 या 41 का होता, 37 किलोवाट का ही ट्रांसफार्मर रहता। जिस हिसाब से आपका ये रेक्टिफायर वाला बना हुआ रहता है, जैसे 250 एम्पियर हुआ, 300 एम्पियर हुआ, 71 एम्पियर हुआ, उस हिसाब से हम लोग को ट्रांसफार्मर कैलकुलेशन करके लगाना पड़ता है। तो ये जो हमारा सेकेंडरी साइड में आ गया, सेकेंडरी साइड में आने के बाद आपका टैप रहता है 160, 170, 160, 170। आर वाई बी जो हमारा कनेक्शन है, ये किस तरह कनेक्शन करना है, अगर आर वाई और बी 160 में कर रहे हैं तो 160 में ही लगाना पड़ेगा। अगर आप 170 में कनेक्शन कर रहे हैं तो आर वाई और बी 170 में ही करना पड़ेगा। Same to same primary side पे भी करना पड़ेगा। कभी भी ये गलती नहीं करना है कि सेकेंडरी साइड में हम एक आर वाला सप्लाई जो 160 में लगा दिए, वाई वाला 170 में लगा दिए और बी वाला फिर 160 में लगा दिए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। जो भी करना है आपको सेम करना है, चाहे आपका प्राइमरी साइड हो या आपका सेकेंडरी साइड हो। यहाँ से हमारा सप्लाई आ जाता है किस में, रेक्टिफायर में। यहाँ हमारा आर सप्लाई आया, आर सप्लाई दिए, और किसमें दिए, diode का नेगेटिव साइड, मतलब यहाँ से हमारा आर सप्लाई गया, जाने के बाद हम नेगेटिव में सप्लाई दिए तब हमारा पॉजिटिव बन के निकला, ठीक है। यहाँ पे आपका डीसी बन गया, ठीक है। और जब हम पॉजिटिव में दिए हमारा नेगेटिव बन गया, तो यहाँ हमारा डीसी का नेगेटिव पॉइंट बन गया, ठीक है। इसी तरह छः diode में होगा। जैसे ये वाई वाला है, वाई वाला पे भी हम पॉजिटिव में सप्लाई दिए, नेगेटिव निकल गया और बस बार में कनेक्शन हो गया। अभी ये diode को डिस्चार्ज करने के लिए एक हमारा रेजिस्टेंस लगा हुआ रहता है, एक हमारा कैपेसिटर लगा हुआ रहता है। ये हमारा क्या का काम करता है, ये हमारा डिस्चार्ज का काम करता है। अब डिस्चार्ज क्या होता है, ये जो हमारा magnet है, magnet में हमारा स्पॉन्ज या स्क्रैप पकड़ के लाना पड़ता है। मतलब जब हम magnet को ऑन करेंगे तो यहाँ पे हमारा माल पकड़ेगा और पकड़ के फर्निस में ला के जो हमारा फर्निस है उसका मुंह में ला के छोड़ना पड़ता है, उसी को हम लोग चार्जिंग बोलते हैं, ठीक है। चाहे आप फर्निस वाला में काम करवा रहे हैं magnet का या दूसरा कोई जगह में काम करवा रहे हैं, जो कॉन्सेप्ट है इसी तरह काम करता है magnet. अब magnet ऑन हो गया, ऑन होने के बाद जब माल पकड़ के लेके जा रहा है, जब आप बंद कर दिए, ये magnet को बंद कर दिए, तो तुरंत आपका माल छोड़ देना भी चाहिए, नहीं तो ये जो हमारा डिस्चार्ज सर्किट है अगर आप नहीं लगाइएगा तो ये माल छोड़ने में काफ़ी टाइम लग जाएगा। डिस्चार्ज सर्किट लगा हुआ रहेगा, एक सेकंड या दो सेकंड के अंदर में पूरा छोड़ देगा, और डिस्चार्ज सर्किट आपका लगा हुआ नहीं रहेगा तो उसी जगह में चार सेकंड पाँच सेकंड के बाद छोड़ते धीरे धीरे छोड़ता रहता है। यही होता है हमारा डिस्चार्ज सर्किट का काम। और एक इसका काम होता है, अगर थोड़ा सा अनबैलेंस वोल्टेज है उसको भी ये मेंटेन कर लेता है, इसीलिए हम लोग को डिस्चार्ज सर्किट भी लगाना पड़ता है। और उसके लिए हमारा एक डिस्चार्ज diode भी लगा हुआ रहता है और एक रेजिस्टेंस लगा हुआ रहता है। दोस्तों यहाँ से जो हमारा तीन और तीन छः diode है, इसमें से एक साइड हमारा नेगेटिव बन गया, एक साइड हमारा पॉजिटिव बन गया। अब नेगेटिव और पॉजिटिव बनने के बाद कितना वोल्टेज डीसी बन रहा है उसके लिए एक हम लोग वोल्ट मीटर लगाते हैं। वोल्ट मीटर में ही हम लोग चेक करते हैं कि हमारा डीसी वोल्टेज कितना आ रहा है। अब इसमें आपका तीन गो इंडिकेशन लैम्प, एक एम्पियर मीटर, वो भी आप लगा सकते हैं। अगर आपको उसका भी कनेक्शन चाहिए तो आप कमेंट करके ज़रूर बोलिएगा, मैं उसका भी कनेक्शन बना के आप लोगों को समझा दूंगा। यह हमारा मैनुअल panel है, आज मैं मैनुअल panel के बारे में आप लोगों को समझा रहा हूँ। जब नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा उसमें आपका magnet panel का पीएलसी panel के बारे में आप लोगों को समझाऊंगा, तब आपको काम करने में कुछ दिक्कत नहीं होगा। अभी यहाँ पर हम डीसी वोल्टेज चेक कर लिए हैं, तो हमारा डीसी वोल्टेज कितना आना चाहिए देखिएगा, 230 के आसपास हम लोगों को डीसी आता रहता है। कोई कोई जगह में 220 भी आता है, एक सौ छियानबे भी आता है। यहाँ पे जिस हिसाब से आप सेटिंग कीजिएगा उस हिसाब से आपका डीसी वोल्टेज मिलेगा, ठीक है।
अभी ये जो हमारा नेगेटिव और पॉजिटिव है, यहाँ पे अभी के जो नया नया panel आ रहा है, देखिए कि यहाँ पे एच आर सी फ्यूज आपका लगा हुआ रहता है। कोई कारण से आपका जो magnet केबल है, magnet केबल में नेगेटिव और पॉजिटिव में आपका शॉर्ट सर्किट होगा तो ये हमारा फ्यूज कट जाता है। यहाँ पे मैं 200 एम्पियर का लिख के रखा हूँ, तो 125 का भी हो सकता है, 160 का भी हो सकता है, कोई एक मतलब ठीक नहीं है। जिस हिसाब से आपका panel होगा उस हिसाब से इस जगह में आपको देखने के लिए मिल जाएगा। जैसे मैं 200 लिख के रखा हूँ, बहुत से फ्रेंड कमेंट कर देगा कि मैं गलत बता रहा हूँ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं हर चीज़ के बारे में पूरा बताऊँगा। अगर आप वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा तभी आपको पता चलेगा। बहुत सा फ्रेंड क्या कर रहा है कि व्हाट्सएप में आके क्वेश्चन तो पूछ दिया कि सर इसका मतलब क्या होता है। जैसे आज magnet panel के बारे में समझा रहा हूँ, इसके बारे में पूछेगा, लेकिन मैं जब बोलूँगा कि वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए, उसके बाद हमसे क्वेश्चन पूछिए, उसके बाद और दोबारा हमसे क्वेश्चन नहीं पूछता है, जब शुरू से लेकर लास्ट तक देख लेता है। तो ये हो गया दोस्तों हमारा क्या, ये हमारा पावर का कनेक्शन हो गया, ठीक है। अभी आपको कंट्रोल कनेक्शन समझना है कि हमारा ये जो ट्रांसफार्मर है ये हमारा ना जले और रेक्टिफायर में हमारा सप्लाई ना आए। तो मैं आप लोगों को पहले ही बताया हूँ, ए टू में हमारा न्यूट्रल सप्लाई देना पड़ता है, तो हम न्यूट्रल सप्लाई दे दिए हैं। और ये जो कंट्रोल कनेक्शन है ये आप 230 का भी बना सकते हैं, 110 का भी बना सकते हैं। अगर आपका 230 का चाहिए तो ये जो हमारा एसी वाला कॉन्टेक्टर है ये आपको 230 वोल्ट वाला कॉयल लगाना पड़ेगा, और ये जो टाइमर है ये भी आपको 230 वोल्ट वाला लगाना पड़ेगा। 110 का होगा तो 110 का लगाना पड़ेगा। न्यूट्रल हमारा डायरेक्ट आ गया। फेज सप्लाई हमारा किस तरह काम करेगा, ये ये जो फेज सप्लाई जहाँ से आ रहा है, जो हम लोगों का ईओटी ओवरहेड क्रेन है, जहाँ पे आपका ड्राइवर बैठा हुआ रहता है, वहाँ पे एक स्विच लगा हुआ रहता है, ठीक है। स्विच को हम दबाएंगे तभी हमारा magnet ऑन होगा। magnet ऑन होगा मतलब ये वाला magnet आपका ऑन होता है, माल पकड़ने लगता है, ठीक है। और जैसे ही स्विच को बंद करेंगे तुरंत आपका माल छोड़ देता है, ठीक है। अभी ये जो केबिन में ड्राइवर बैठा हुआ है, ये स्विच हमारा दबाया तो यहाँ पे हमारा क्या हुआ, यहाँ पे हमारा एनसी बना। एनसी जैसे ही बना तो फेज सप्लाई हमारा टाइमर का एनसी में आ गया। टाइमर का एनसी का इनपुट से हमारा टाइमर का कॉइल में दिया हुआ है। जैसे ही स्विच दबाएगा हमारा टाइमर ऑन हो जाएगा, ठीक है। और उसके साथ जो हमारा एनसी पॉइंट है ना, ये उस टाइम टाइमर ऑन होने के बाद भी ये एनसी एनसीए रहेगा। कब तक रहेगा, पंद्रह मिनट तक रहेगा, ठीक है। पंद्रह मिनट बाद ये क्या होगा, ये एनओ हो जाएगा। तो इसी का एनसी पॉइंट से हमारा एसी कॉन्ट्रैक्टर का ए वन में सप्लाई दिया हुआ है। अब क्या होगा, ड्राइवर क्या करता है, बहुत बार ये जो स्विच है नाइट ड्यूटी में स्विच दे दिया, मतलब आपका panel जो है ये ऑन हो गया, मतलब ये magnet में आपका माल पकड़ने लगा, ठीक है, पूरा लोड में। और ये magnet ज़्यादातर स्पॉन्ज के ऊपर या स्क्रैप के ऊपर रख देता है। तो ये स्विच को क्या करता है, दे के आराम से बिंदास होकर सो जाता है। और सोने के चलते क्या होता है, ये जो ट्रांसफार्मर है हमारा जल जाता है। लेकिन जो कनेक्शन बना के मैं आपको समझाया हूँ, इस कनेक्शन में आपका किसी भी हाल में आपका ट्रांसफार्मर भी नहीं जलेगा, ना रेक्टिफायर ना magnet, कोई भी चीज़ ऑन नहीं होगा। किस तरह दोस्तों, जैसे यहाँ पे हम स्विच दे दिए, स्विच देने के बाद जो हमारा ए वन में देखिए सप्लाई दिया हुआ है, एक एन सी से हम सप्लाई लेके ए वन में दे दिए हैं। जैसे ही स्विच देगा आपका टाइमर ऑन हो जाएगा। ऑन होने के बाद मैं पंद्रह मिनट इसमें सेट कर दिया हूँ, ठीक है। अब क्या होगा, वो स्विच दे के सो भी जाएगा तो पंद्रह मिनट बाद आपका ये जो एन सी पॉइंट है ये हमारा एन ओ हो जाएगा। जैसे ही एन ओ होगा ये हमारा जो एसी वाला कॉन्टेक्टर है बंद हो जाएगा। जैसे ही बंद होगा ये ट्रांसफार्मर में आपका सप्लाई आएगा नहीं, और इसमें सप्लाई नहीं आएगा तो कहीं पर भी आपका सप्लाई नहीं आएगा, ट्रांसफार्मर आपका गर्म भी नहीं होगा, ना आपका ट्रांसफार्मर जलेगा। इसी टाइप से दोस्तों कनेक्शन बनाना पड़ता है, ठीक है। और ये जो मैं आपको बताया हूँ टोटली प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस बताया हूँ, ये डायग्राम आपको कहीं भी जगह में नहीं मिलेगा। तो दोस्तों आज के वीडियो के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नमस्कार।